हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है। इस एपिसोड को पूरा देखना और इसके बाद जो दो तीन एपिसोड आएँगे उन्हें भी पूरा देखना, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत कुछ का पता चलने वाला है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों पिछले एपिसोड में हमें दिखाया जाता है कि मुँह को एक टेक्निक करनी थी, लेकिन इसके लिए उसे वक्त की ज़रूरत थी। और ये जो मॉन्स्टर है ये उसे सबसे पहले मारना चाहता था, लेकिन कैप्टन आ जाते हैं और मुँह को वक्त देने की कोशिश करते हैं और उनकी हालत खराब हो जाती है। लेकिन तब तक मुँह ने अपनी टेक्निक को कंप्लीट कर लिया होता है और सीधा उस मॉन्स्टर की तरफ़ हमला करने के लिए आगे बढ़ता है। मुँह कह रहा होता है कि कैप्टन आप जरा भी चिंता मत करिए, मैं आपको कुछ भी नहीं होने दूँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कैप्टन, सिर्फ़ आप ही की वजह से मैं इस टेक्निक को कंप्लीट कर पाया हूँ। वो एक फोनिक्स बना लेता है, फिर उस फोनिक्स को एक स्वॉर्ड जैसे शेप में बना लेता है और वो पावर सीधे उस मॉन्स्टर की तरफ़ हमला करने आ रही होती है और कह रहा होता है, मैं उन सभी लोगों को बचाऊँगा जिसे मैं प्यारा हूँ। और इधर ये सोच रहा होता है ऐसा नहीं हो सकता है, ये बच्चा, इसकी पावर तो हेवन रियलम वाली है, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो ब्लैक रियलम में था। वो जाता है सीधे उस मॉन्स्टर से टकराता है और एक बहुत बड़ा धमाका होता है। उधर वो लोग सोच रहे होते हैं ये तो सचमुच बहुत ज़्यादा ताकतवर है। मुँह ने एक ही बार में उस मॉन्स्टर को खत्म कर दिया था और सोच रहा था अब मैं पहले जैसा कमजोर बिल्कुल भी नहीं रहा। जो मुझे पसंद करते हैं, जिनसे मैं प्यार करता हूँ, मैं उन्हें जरूर बचा कर रहूंगा मैं, लेकिन फिर भी ये टेक्निक मेरे लिए बहुत ज़्यादा है। हम देखते हैं कि ये किसी अलग ही जगह में खो चुका होता है, जहां पर इसे आवाज़ आ रही होती है कि फाइनली फाइनली जिस वक्त का मुझे बहुत सालों से इंतजार था वो वक्त आ चुका है। आखिर मूटियन तुम यहाँ पर आ ही गए हो, उठ जाओ। ये सोच रहा होता है और कि मैं मैं ये किस जगह पर आ चुका हूँ, आखिर ये जगह कौन सी है और ये आवाज़ क्या ये भी एक तरीके का भ्रम है? तभी वो आवाज़ कहती है कि नहीं उठ जाओ, ये कोई भ्रम नहीं है, तुम फाइनली तुम मुझसे कम्युनिकेट कर पा रहे हो। इसका मतलब है कि मैं तुम्हें जो भी ऑर्डर्स दूंगी तुम्हें उन सारे ऑर्डर्स को फॉलो करना पड़ेगा और अगर तुम उन ऑर्डर्स को फॉलो करते हो तभी तुम इस डेजर्ट से बाहर निकल पाओगे। अगर तुम इन्हें मना कर देते हो तब तुम इस डेजर्ट से बिल्कुल भी बाहर नहीं निकल पाओगे। लेकिन इधर मुंह को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। वो कहता है कि मैं सिर्फ मैं ही क्यों? वो जो स्पिरिट होती है वो कहती है सिर्फ तुम ही क्यों? हाँ रुको मैं अभी तुम्हें बताती हूँ। वो इसलिए क्योंकि मैं पहले भी बहुत सारे लोगों से कम्युनिकेट करने की कोशिश कर चुकी हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है और हर कोई मुझसे कम्युनिकेट नहीं कर सकता है। लेकिन मैं भी बस यही जानना चाहती हूँ कि आखिर तुम ही क्यों, तुम ही मुझसे कम्युनिकेट क्यों कर पा रहे हो? क्योंकि तुम्हारे नाम से तो ऐसा नहीं लगता है कि तुम मेरे क्लैन से बिलोंग भी करते हो। देखो मैं तुम्हें साफ साफ बता देना चाहती हूँ कि अगर तुम मेरी बात मानोगे तो तुम इस डेजर्ट से निकल सकते हो। वैसे तुम्हारे पास मेरी बात मानने के अलावा और कोई रास्ता भी नहीं है। अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम यहीं पर फंसे रह जाओगे और यहाँ पर ऐसे भी खतरे बहुत सारे हैं तो तुम बिल्कुल भी बाहर नहीं निकल सकते हो। देखो अब मेरे जाने का वक्त हो चुका है, लेकिन मुझे तुम पर पूरी उम्मीद है कि तुम मेरे ऑर्डर्स को ज़रूर फॉलो करोगे और जहाँ मैं तुम्हें बुला रही हूँ वहाँ पर तुम ज़रूर आओगे। अगर तुम मेरे ऑर्डर्स को मानते हो तो तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा कि फ्यूचर में तुम्हारे लिए क्या अच्छा होने वाला है और क्या बुरा होने वाला है। अब ये कहने के बाद वो गायब हो जाती है। हम देखते हैं कि ये सब उसका सपना होता है और वो उठ जाता है। सबसे पहले वो जिस इंसान को देखता है वो लू होती है जो कि अपने बाल बना रही थी। जैसे ही लू उसे देखती है कि वो होश में आ गया, वो तुरंत ही उसके पास चली जाती है और कह रही होती है तो तुम फाइनली होश में आ ही गए। वो कहता है कि आखिर ये कौन सी जगह और मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ।
वो बताने लगती है कि इन्होंने एक टेम्पररी टेंट यहाँ पर लगाया हुआ है, एक दिन हो चुका है और ये पूरा एक दिन से बेहोशी था। और तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुम्हारी वजह से हम सभी लोग की जान बच गई। और वो पूछता है कि बाकी सभी लोग कैसे हैं? वो बताती है कि बाकी सभी लोग ठीक है, किसी को कुछ भी चोट नहीं पहुँची है। मगर फादर जैसे ही वो सुनता है तो सुनता नहीं, बस फादर ही सुनता है तो इसका मन दुखी हो जाता है, क्योंकि इसे पता था कि कैप्टन ने इसके लिए अपनी जान दे दी। वो इसके लिए वक्त निकालना चाहते थे और ये इतना ज़्यादा ताकतवर नहीं था कि कुछ कर पाता, लेकिन तब तक कैप्टन वहाँ आ जाते हैं और कह रहे होते हैं कि बदमाश बच्चे, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम ये चाहते हो कि मैं मर जाऊँ ताकि तुम लू को किडनैप कर सको? हाँ देखो ये सब तुम्हारे सपने में भी नहीं होने वाला है। वो कैप्टन को देखकर डर जाता है और कह रहा होता है, कैप्टन आखिर आप ज़िंदा कैसे हैं? लू बता रही होती है कि देखो डैड का जो ब्लेड था वो टूट चुका है, इसीलिए वो इतने ज़्यादा दुखी है। मुँह कह रहा होता है कि वो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, लेकिन फिर से वही सवाल पूछता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है आखिर आपके वो वाउंड्स इतने गहरे थे, आखिर ये इतनी जल्दी हील कैसे हो गए? ये हंसने लगते हैं और इनकी नाक पिनोकियो जितनी लंबी हो जाती है और कह रहे होते हैं सब लोग मुझे चीटिंग चोर कहते हैं, और वो ऐसा ही नहीं कहते हैं, भले ही लड़ाई या टास्क कितना ही ज़्यादा मुश्किल क्यों ना हो, मैं उसे पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेता हूँ। और ये भी राउंड टू हेल वाला स्टाइल में ताली बजा रहा होता है और कह रहा होता है ये तो बहुत अच्छी बात है। सोच रहा था इसका मतलब कैप्टन पूरी तरीके से ठीक है। तो वो कैप्टन से पूछ रहा होता है कि अब हम लोग यहाँ से डिपार्चर कब करेंगे, मतलब अपनी मेन डेस्टिनेशन पे कब पहुँचने वाले हैं। लू कह रही होती है कि तुम ये क्या बात कर रहे हो, तुम्ही ने तो हमें यहाँ पर लाया है, क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं है कि तुम्ही ने हमें हमारी डेस्टिनेशन तक पहुंचाया है? वो कहता है क्या मैं तुम लोग को यहाँ पर लेके आया हूँ, लेकिन मुझे तो कुछ भी याद नहीं है। कैप्टन कह रहे होते हैं कि उस वक्त तुम बेहोश थे, चलो बाहर चलकर एक बार क्यों नहीं देख लेते हो। हमें पास्ट के सीन को दिखाया जाता है, जब वो बेहोश हो जाता है तब मुँह ऐसी हरकतें करने लगता है और कह रहा होता है कि चलो मुझे पता है लैंड ऑफ ट्रेजर कहाँ पर है, चलो मैं तुम्हें रास्ता दिखाता हूँ। डांस कर करके बता रहा होता है। अब सीन वापस से प्रेजेंट में आ चुका होता है, जहाँ पर ये दोनों बाहर निकलते हैं। फिर हमें वो एंट्रेंस दिखाया जाता है लैंड ऑफ ट्रेजर का। ये एक बहुत ही स्पेशल जगह होती है और फिलहाल इसके अंदर से रास्ता होता है, कैप्टन का तो यही मानना है। तब उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। कैप्टन कह रहे होते हैं कि क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो? ये कह रहा होता है मुझे यकीन नहीं हो रहा है, मैंने अपना मिशन कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि आज से पहले सभी लोग इसे नल्ला निकम्बा बुलाया करते थे और इसने कंप्लीट कर दिया। अब हमें इस जरा लैंड ऑफ ट्रेजर के बारे में बताया जाता है। ये जो लैंड ऑफ ट्रेजर है, इस पूरे डेजर्ट का सबसे एक यूनिक जो आइटम होता है ना, वही चीज आप मान सकते हैं इसे। ये जगह इतनी ज़्यादा मिस्टीरियस है कि कोई इसके बारे में जानता ही नहीं है, क्योंकि इस डेजर्ट में आने के लिए ही आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत की ज़रूरत चाहिए। और जो लैंड ऑफ ट्रेजर है वो इस डेजर्ट के अंदर कहीं छुपा हुआ एक रास्ता है, जहाँ पर पहले एक मॉन्स्टर रहा करता था, वो उस जगह पर राज करता था। हालांकि वो मॉन्स्टर मारा जा चुका है, लेकिन उसकी संपत्ति इतनी ज़्यादा थी, इतनी ज़्यादा थी कि उसने कहीं पर छुपा के रखा है। अब कहाँ पर छुपा के रखा है ये तो लैंड ऑफ ट्रेजर ही में है, लेकिन लैंड ऑफ ट्रेजर कहाँ पर है ये जल्दी किसी को नहीं पता चलता है। हालांकि आपको तो पता ही है कि ये डेजर्ट खतरनाक है, उसके बाद ये लोग लैंड ऑफ ट्रेजर में जाकर उस ट्रेजर को ढूंढेगा तो ये और भी ज़्यादा खतरनाक है। लेकिन रुकना, इसके बाद ना एक बहुत ही मस्त चीज़ है। कैप्टन कह रहे होते हैं कि अब मंजिल हमारे सामने ही है, हमें जो चीज़ चाहिए थी वो हम ले सकते हैं, और ये सब सिर्फ तुम्हारी वजह से हो पाया है वूटियान। लेकिन यहाँ तो उसकी हालत खराब होती है, उसका गला सूख रहा होता है, कह रहा होता है ये रेगिस्तान तो बहुत ज़्यादा सूखा है, मुझे पानी चाहिए। लुलू लू, हाँ लू भी उसके लिए पानी लेके जाती है। और कैप्टन कह रहे होते हैं कि तुम हाइड्रोपिल क्यों नहीं पी ले, ले लेते हो, लेकिन लू कह रही होती है कि वो हाइड्रोपिल तो पहले ही खत्म हो चुके हैं। वो कहता है कि नहीं नहीं कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं थोड़ा सा पानी पी लूंगा तो ठीक हो जाऊंगा। कैप्टन कहता है कि ठीक है, अगर ऐसी ही बात है तो मैं तुम्हें एक ऑफर देना चाहता हूँ कि इस मिशन के बाद मैं तुम्हें अपना पर्सनल मेंबर बनाना चाहता हूँ, तुम्हारा हमारी टीम में स्वागत है, क्या तुम आना चाहोगे? और इधर ये भी मुस्कुरा रहा होता है और अपनी पुरानी बेइज्जतियों को याद करते हुए कह रहा होता है, कैप्टन आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपने टीम में आने के लिए कहा, लेकिन मैं नहीं आ सकता हूँ क्योंकि मेरे पास और भी कुछ बहुत ही अलग अलग काम है। वो लोग कहते हैं कि आखिर तुम मना क्यों कर रहे हो? लू कहती है क्या तुम हमें अपने लायक नहीं समझते हो? वो कहता है कि अरे नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, असल में बात यह है कि मैं और भी ज़्यादा ट्रेनिंग करना चाहता हूँ, इसलिए मैं किसी एक जगह पर टिक के नहीं रहना चाहता हूँ। अब थोड़ी देर बाद के सीन में हमें कैप्टन और लू को दिखाया जाता है जहाँ पर ये लोग कह रहे होते हैं कि हम लोग उतने ताकतवर बंदे को रिक्रूट नहीं कर पाए, काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा है। कैप्टन कहते हैं कि कोई बात नहीं, ये उसका डिसीजन है और उसे ही फैसला करना है, वो आना चाहता है या फिर नहीं आना चाहता है। वैसे अब रात बहुत हो चुकी है, हमें कल के लिए प्लानिंग भी तो शुरू करनी है। लू कहती है हाँ क्यों नहीं। अब हमें सुबह के सीन को दिखाया जाता है जहां पर कैप्टन कह रहे होते हैं कि भाई लोग हम लोग लैंड ऑफ ट्रेजर्स में पहुंच चुके हैं, हालांकि अभी अंदर बहुत सारी मुश्किलें आने वाली है, लेकिन जब तक हम लोग एक दूसरे के साथ यूनाइट रहेंगे और एक साथ काम करते रहेंगे तब तक वहां अंदर भी हमें कुछ भी नहीं होने वाला है। कल चोरों के साथ जो हमारी मुठभेड़ हुई थी उसमें मैं आप सभी लोगों को नहीं बचा सका था और इसी चीज को देखते हुए हमारे कुछ भाई हमें पहले ही छोड़कर जा चुके हैं। अब अब मैं इस बार वैनगार्ड में रहूंगा, सबसे आगे रहूंगा। अगर मुझे हल्की सी भी भनक लगती है कि कुछ मुसीबत हमारे ऊपर आने वाली है तो मैं तुरंत ही आप लोग को रिट्रीट करा दूंगा। अब वो लोग अंदर जा रहे होते हैं, जब वो लोग घुस रहे होते हैं अंदर में तब यहाँ मुंह की हालत खराब होती है। लू कहती है कि क्या हुआ, कुछ हुआ है क्या? वो कहता है नहीं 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 चलते रहो चलते रहो। लेकिन बात तो ये रहती है कि प्रेशर कुछ ज्यादा ही बना हुआ रहता है, पानी जो इसने ढेर सारा पी लिया था। वो लोग आगे बढ़ते रहते हैं, बहुत सारे ट्रैप्स उनके रास्ते में आते हैं, लेकिन वो लोग सभी ट्रैप्स को पार कर लेते हैं और फाइनली लैंड ऑफ ट्रेजर बस एक कदम की दूरी पे होता है। जब वो लोग जाते हैं तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा टावर नजर होता है जो थोड़ा दूर में होता है और ये सोच रहा होता है क्या लग रहा है कि मैं किसी और ही दुनिया में आ चुका हूँ, क्योंकि बाहर जाओ तो वो रेगिस्तान जो आपको मार देगा और यहाँ अंदर घुसो तो ये प्यारी सी जगह लग रहा है कि मैं जन्नत में पहुंच चुका हूँ। तभी उसे फिर से वही आवाज आती है, आ जाओ मेरे पास आओ। वो इधर उधर देखने लगता है और कह रहा होता है कि आखिर कौन है वहां पर। लू कहती है क्या हुआ, कुछ गड़बड़ है क्या तुम्हारे साथ? वो कहता है कि नहीं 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 कुछ भी नहीं। उसके बाद ये सोच रहा होता है कि आखिर ये क्या हो रहा है, क्या मैं ज्यादा थक चुका हूँ, इसलिए वो आवाज बार बार मेरे कानों में गूंज रही है। हाँ मुझे लगता है कि मुझे आराम की सख्त जरूरत है। फिर वो लोग आगे चलना शुरू करते हैं और कैप्टन कह रहे होते हैं कि बस हमें उस टावर में पहुंचना है क्योंकि जितनी वैल्यूएबल चीजें होगी वो सभी उसी में होगी। लेकिन यहाँ इसका प्रेशर चरम सीमा पे होता है, ये अब ज्यादा देर होल्ड करके नहीं रख सकता है और सोच रहा मुझे कोई ना कोई रास्ता ढूंढना पड़ेगा, क्या मैं पेड़ पे कर दूं साइड में? लेकिन अचानक से पैर इसका फिसल जाता है और फिर लट्टू की तरह गोल गोल घूमते घूमते चला जाता है एक बहुत ही तगड़ी जगह पर जो कि बहुत ही खुफिया लग रही थी। गलती से उसने वहां के बटन को दाब दिया होता है जो कि अब वो डोर धीरे धीरे करके खुल रहा होता है और ये काफी चमकीला लाल रंग का बटन होता है।
ये दरवाज़ा खुलता है और ये सोच रहा था, लगता है मैंने कोई सीक्रेट रूम जैसी जगह ढूंढ ली है। खैर, देखने में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। जब पूरा रूम खुलता है तब अंदर से एकदम हवाएं चलने लगती है, एकदम तेज तेज हवा चल रही होती है। वो अंदर जाता है लेकिन उसे अंदर कुछ नहीं दिखता है, क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है और वहाँ अंदर कुछ खास होता भी नहीं है सिवाय इस टूटे हुए लकड़ी के। वो सोच रहा था आखिर ये कौन सी जगह है, ये किस तरीके का सीक्रेट रूम है। तो ठीक है, इसके बाद एपिसोड तुरंत ही आ रहा है, देखना बहुत ही मजा आएगा उस एपिसोड में।